नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedPharma 24x7 में। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे folvite tablets के बारे में, जो कि फाइजर लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस मेडिसिन के एक स्ट्रिप में हमें 45 टैबलेट्स देखने को मिलता है और जिसकी कीमत है 68 रुपीज़। ये आप अपने किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से परचेस कर सकते हैं। इस मेडिसिन का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है यानी सॉल्ट कॉम्पोजिशन, वो है Folic Acid, जो कि होता है 5 मिलीग्राम। ये एक तरह का आयरन सप्लीमेंट दवा है जो कि Folic Acid Deficiency में लिया जाता है। तो डॉक्टर इसे यूजुअली एनीमिया, एनीमिक कंडीशन में रेकमेंड करते हैं। एनीमिया मतलब आपके बॉडी में अगर बहुत कम आरबीसी प्रोड्यूस हो रहा है यानी रेड ब्लड सेल्स, तो इस कंडीशन में डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। या फिर अगर आपके खाने से आपको, आपका खाने में अधिक न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पा रहे हैं आपको, यानी आप खाना खा रहे हैं लेकिन उसमें आपको जो भी न्यूट्रिएंट्स मिलना चाहिए वो आपके बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, तो भी इस कंडीशन में इस मेडिसिन को रिकमेंड प्रेस्क्राइब किया जाता है। इस मेडिसिन में Folic Acid होता है जो कि आपके आरबीसी प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करता है। ये medicine pregnancy के दौरान भी रिकमेंड किया जाता है। pregnancy में क्या होता है कि बहुत बार एनीमिया के चांसेस होते हैं, तो उस दौरान डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं और ये आपके बेबी के ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को डेवलप करने में भी हेल्प करता है। अब देखते हैं इसके Dose के बारे में। इसका Dose डिपेंड करता है आपके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे आपका उम्र क्या है, आपकी वेट क्या है, आप किस कंडीशन के लिए इस मेडिसिन को ले रहे हैं। और जनरली इसे एडल्ट में 1 से 4 टैबलेट लिया जाता है पर डे और बच्चों में 1 से 2 टैबलेट पर डे। लेकिन आप उसी प्रकार इस मेडिसिन को लें जैसे कि आपके डॉक्टर ने आपको रिकमेंड कर रखा है। इस मेडिसिन को लेने में कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिल सकता है, जैसे कि एलर्जिक रिएक्शन, जैसे आपको इचिंग या रेड स्किन हो सकती है, आपके फेस, फेस आपके स्वेल कर सकते हैं, साथ में आपके लिप्स या टंग या थ्रोट ये सब स्वेल कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ब्रीदिंग करने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, यानी डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग या स्वालोइंग, आपको कुछ अब आप ले रहे हैं, निगल रहे हैं तो उसमें भी आपको दिक्कत आ सकती है। लॉस ऑफ एपेटाइट हो सकता है, नोजिया हो सकता है, ब्लोटिंग या फिर आपको गैस की भी मतलब प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सारे कुछ बेसिक कॉमन से साइड इफ़ेक्ट्स हैं, वैसे ज़्यादा होते नहीं हैं ये सब, लेकिन अगर आपको लगे कि ये साइड इफ़ेक्ट्स कुछ ज़्यादा हो रहा है तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करें।
इस मेडिसिन को लेने के दौरान कुछ प्रिकॉशंस आपको बरतने हैं, जैसे कि अगर आपको विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है, यानी आप अगर विटामिन बी ट्वेल्व की कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो उस कंडीशन में folvite टैबलेट को आप ना लें। इसके अलावा अगर आपको कैंसर है, किसी प्रकार की कैंसर, तो कैंसर में ये मेडिसिन नहीं लिया जाता। इसके अलावा अगर आपको अर्थराइटिस है या फिर आपको अस्थमा की शिकायत है या फिर अगर आप किसी और मेडिसिन से एलर्जिक हैं या आपको बहुत ज़्यादा हाई बीपी है, तो इन सारे कंडीशन में folvite टैबलेट नहीं लिया जाता, या फिर आप अपने डॉक्टर को एक बार कंसल्ट ज़रूर करें ये मेडिसिन लेने से पहले। तो ये था दोस्तों आज इस folvite टैबलेट्स के बारे में। इसके रिगार्डिंग आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमको कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे इसके बारे में अधिक से अधिक आपको जानकारी दे पाएँ। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।